नमस्कार आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट लाइव और मैं हूँ आश्रकोश यह दिली का रामलीला मैदान है जहाँ पर भारती जनता पार्टी का दो दिवस्ये राष्ट्य अधिवेशन खुला अधिवेशन चल रहा है अभी बस पांच मिनट पहले भाच्पा के राष्ट् में सब्सक्रा अधियरा घुद्री म्टोशिय मगारत्वस्ये राष्ट्य राष्ट्य आधिवेशन हमें वहा हमारे न सिर्फ दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी बलकि विश्व शांती के लिए कारे कर रही गरीवों को समर्पेट सबका साथ सबका विकास सोचने वाली भारते जनता पार्टी के राश्तिय अध्यक्ष श्री अमिज साह जी विपरीट परिस्तितियों में भारत के गौर को अपने पराकाष्ठा पे पहुंचा रहे विश्वमा निनेता देश के सश्री प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हमारे संसदी अदल के सभी आदर्णी सदस्य गन सभी प्रलेशों के भारतिय जनता पार्टी के तरफ से मुख्य मंत्री गन राश्टिय पदाधिकारी गन सभी मोर्चों के पदाधिकारी गन सभी सांसद बिधायक पार्षद गन सभी प्रदेशाद्यक्षिगन जिलाद्यक्ष मंडल अध्यक्ष विभाग प्रकोष पकर्पों के सभी सदस्थि अधिवेशन में अपेक्षित और उपस्थित हमारे सभी भाई वहन और देश की मीडिया दिल्ली भारती जिन्ता पार्टी के प्रदेश अधियक्ष के रूप में आप सभी का सभी सदस्थिवेशन में हम स्वागत करते हैं आप सब को परणाम करते हैं कदम मिला कर चलना होगा ऐसी लाइनों के जनमदाता स्वर्गी अटल विहारी बाजपेई जी के चर्णों में स्रधावन स्रधांजली देते हुए हम आपको इस बात का याद दिलाना चाहते हैं कि देश की राजधानी होने के नाते हमें भारतिय जन्ता पार्टी के तरफ से कई ऐसे कारिक्रम मिलते हैं जो हमारी परिक्षा भी लेते हैं हमारी लिए चुनोती भी होते हैं ये इतना बड़ा धिवेशन बहुत समय के बाद दिल्ली को मिला है और हम दिल्ली के छोड़े-छोड़े कारिकरता हम सभी मिलकर अपने संक्षन महामंत्री सहित कोशिस किये हैं कोई गलती हो जाए तो छमा कर लीजिएगा हमारी अच्छाईयों को लेकर जाईएगा कोई कमी होगी तो छोड़ दीजिएगा ये अस्थान बड़ा ऐतिहा सिखे साथियों ये अस्थान सरकार बनाने के लिए बड़ा ही शुब है जब ये अधिवेशन हो रहा है तो हमारे सामने लोगतबा का चुनाव भी है 2014 के पहले भी यहां पे अधिवेशन हुआ था और ये भी इस सारे को आप अच्छी तरह समझते हैं आधरनी प्रधान मंत्री जी और हमारे सभी वरिष्ट लोगों की उपस्तिती में अगले दो दिन में बहुत सारे संकल्प लिए जाएंगे जिसमें सबसे प्रमुख संकल्प होगा नरेंद्र मोदी जी को वापस भारत के प्रधान मंत्री पदपे बिठाना और हम सब उस संकल्प को लेकर अपने घर जाएंगे मैं दो लाइन की कविता अचल जी की स्मृति में सुनाते हुए आज अपनी वाणी को इस वागत बाशन में विराम देना चाहूँगा की राम लिला मेदान से हो रहा महुरत है राम लिला मेदान से हो रहा महुरत है पांच शाल और हमें मोदी की जरूरत है मन उनका साफ है कर रहे इन साफ है नियत में खोट नहीं है इसलिए हो रहा विकात है दलित शोशित पीडित वंचित सभी जाती के गरीबों के दिल का वो मूरत है पांच साल और हमें मोदी की जरूरत इसके साथ साथ अमित शा ने अपने भाशन में जो सरकार की उपलब्दियां है उसको गिनाते हुए कारिकरताओं को कहा जो यहां पर उपस्थित कारिकरता अमित शान अपने भाशन में कारिकरताओं को कहा कि मोदी सरकार ने पिछले साथ चार पात साल में एसा काम नहीं किया है जिससे आपको शर्मिन्ना होना परे आप सीना ठोक के जाईए और जंता के बीच में जाईए और कहिए कि हमारी सरकार बहुत ही इमांदारी से बहुत ही साफगोई से काम किया है और हमारी सरकार को अब फिर से चुनिया ऐसा उन्होंने कारकरताओं को संदेश दिया जो परचार और परसार करने के लिए इसके साथ साथ अमित शाह ने राहुल गांधी पर जम कर हमला बोल उनोंने income tax की जो pending है जो income tax की notice मिली है सोनिया गांधी और राहुल गांधी को सको ले करके मा बेटे पर निशाना साधा मतब सोनिया गांधी और राहूल गांधी पर निशाना सादा इसके साथよね मित्रोग सुप्रिंग कौट में क्यस चल रहा है हम प्रयास करें हैं कि जल से जल केस का निप्टा रहो हमने कहा है कि समवईदानिक रूप से राममंदिर का निर्मान होगा मगर कॉंग्रेस पार्टी अनलर रोडा आठकाने का एक भी मौका जाने नहीं देती गुजरात में चुनाओधा केस चलने को आया किसी की ओर से एपियर होकर कपील सिपल कॉंग्रेस के बड़े नेता ने कहा कि केस को 2019 के बाद चलाई है कॉंग्रेस पार्टी ने अपनी स्थीपी स्पष्च करनी चाहिए मित्रो भारतिय जन्ता पार्टी का कारकता स्वस्त रहे हम समवईदाने कुर्प से राम जन्मवीब बनाने के लिए कटी बद्ध थे और आज भी है मित्रो मित्रो पांच साल पांच साल नरेंद्र मोधी सरकार चली 2014 के पहले 10 साल यूपिये की सरकार चली पॉलिसी पेरालिसी सोता गपले गटाले भरस्टाचार विकास नीचे जाता था सन्मान देश का नीचे जाता था हमने पांच साल कैसी सरकार चलाई है हमने पांच साल सरकार चलाई है नीनायक सरकार चलाई है, पारदर्थी सरकार चलाई है, समवेदन सिल्ध सरकार चलाई है मित्रो, और लोगतंत्र के आधार पर सरकार चलाने का काम ये भारतिय जनता पार्टी में साथ है, पहले हम निकले थे, भारतिय जनता पार्टी का कैडर हमारे साथ था, साथी दलों की मुदी जी को देश की जनता मौका देना चाहती थी आज मोदी जी ने करके दिखाया है उसी भी ताकत भारतिय जन्ता पार्टी के साथ और कौन नेतुरत कर रहा है यह भी बहुत महतोपुरू है दुनिया का सबसे लोग प्रिय नेता मेरा और आपका भारतिय जन्ता पार्टी का नेतुरत करना का काम करें सबसे परिश्रमी प्रदान मंतरी आज हमारा नेतुरत कर रहा है सबसे पारदर्शी प्रदान मंतरी आज हमारा नेतुरत कर रहा है सबसे विजनरी प्रदान मंतरी आज हमारा नेतुरत कर रहा है और गरीब और दिव्यांगों के पती समवेदन सिल्फ प्रदान मंतरी आज हमा और सबसे बड़ी बात मित्रों अजय योद्धा हमारा नेत्रु तो कर रहा है कि मैं मोदी जी के साथ है 1987 से काम करता हूं दो सिटे आने के बाद अमदावाद मिंसिपल कॉर्परेशन का चुनाव था उस वक्त से लेके आग तक 1987 से लेकर 2019 तक मोदी जी के नेत्रुत्व में एक भी पराजय नहीं आया है मित्रों विजय ही विजय प्राप्षि एसा एक विजय ही नेत्रुत्व हमारा नेत्रुत्व कर रहा है और उनके नेत्रुत्व में चुनाव लगा है मोदी जी ने दुनिया के सामने देश के सामने देश के लोगों के सामने एक नए भारत की कल्पना करें कैसा होगा नए भारत कीस प्रकार का होगा नए दोजार बाइवीस में जब 75 साल आजादी के समाप्त होगे भारत के लक्स क्या होगा मैं बहुत डिटेल बताना नहीं चाहता मित्रो मोदी जी ने ताई किया है गंदकी से मुक्त भारत होगा गरीवी से मुक्त भारत होगा बीमारी से मुक्त भारत होगा ब्रस्काचार से मुक्त भारत होगा आतंक बात को समाप्त करने वाला पूरे विश्व के अंदर अपने घौरव के साथ खड़ा रहे एसे नए भारत का निर्मान करने का स्वपन हमारे सामेरे नए भारत का निर्मान यह भारतिय जनता पार्टी का हमारे लेता मोदी जी का मिसंद नहीं इन नए भारत का निर्मान इन नए भारत की कल्पना हजारों साल से रूसियों मुन्यों से लेकर आज तक अपनी विचारधारा के लिए अपना जीवन खपाने वाले कई करोडों कारेकरताओं का स्वपन का परिपाक इसी के लिए उन्होंने पार्टी के लिए अपना पलपल जीवन का पलपर सरी का कंकंड दिया और उसी के लिए हम आठने सारों से कांग हारे दबे कुछले दो सिटे आई समाप्त होने के कगार पर आए मगर रूके नहीं और अब रूकने का सवाल नहीं है एक विजयी नेत हमारा नेत्रुत करा है उसके नेत्रुत में 2019 के अंदर फिर से एक बार भारतिये जन्ता पार्टी के पूर्ण बहुमत के साथ NDA की सरकार बनाने का संकल्ब लेकर हमें जाना है और मित्रों मैं आपको एक बार कहना चाहता हूं एक बार 2019 की सरकार बना दीजे भारत माता को व दीजी विश्व में भारत का गरो बढ़ाने में कोई कसन नहीं चाहता हूं और भारतिये जन्ता पार्टी के कारेकरता को भी में कहना चाहता हूं मित्रों चुनाओं के मैदान में जाना है आपका जोस निखाई पढ़ा है जोस जरूरी है जोस के बगर युद्ध जीते नह इसके बारे में की सेरिया पर थ्रस्ट देना है कल मैं आपको समापन की टिपण के वक्त बताऊंगा मगर मैं आप ततिनीदी हो 11 करोड भारतिये जन्ता पार्टी के कारेकरताओं के आप सब को संबोधित करते हुए भाजपा के करोडों कारेकरताओं का आहवान करना चाहता हूं कि आज से लगे चुनाओं के काउंटिन तक हमारे लिए विराम को कोई स्तान नहीं है हर चड़ भारतिये जन्ता पार्टी और माभारती को समर्पित करनी है और मैं आहवान करना चाहता हूं देश की सवा सो करोड की जन्ता का भी कि मोदी जी ने पांस साल के अंदर एक पूर्ण बहुमत की नीना एक सरकार दीजे ये चाहते हैं मजबूर सरकार हम चाहते हैं मजबूर सरकार बेश की जन्ता भी मजबूर सरकार चाहती है मोदी जी के अलावे मजबूर सरकार कोई देह नहीं सकता आप एक बार 2019 में फिर से मोदी जी को प्रधान मंत्री भारत के गवरों को विश्व में शर्व प्रथन सान पर स्थापीद करने का काम नए भारत का निर्मान का काम भारतिये जनता पार्टी के कारेकता पूरे परिश्थ्रम के साथ करेंगे मित्रों बताओ आज सब यहां से संकल्ब लेकर हम जाएंगे एसे नहीं चले गया भाई दोनों हाथ उढ़ाकर जोश के साथ बोले जाएंगे बात्पाकी पूर्ण बहुमत की सरकार बनाएंगे मोदी जी को फिर से प्रधान मंत्री बनाएंगे देश का गवरों बढाएंगे और गवरम जरीप के जीवन में उद्यारा लाएंगे तो पूर्ण बहुमत की सरकार का संकल्ब लेकर दोनों हाथ उढ़ाकर मुठी भींच कर माभारती का जहकारा प्रसंद आवाच से करिये बोले बारत मदा की बारत मदा की बारत मदा की बन्दे मात्रम पूरे देशमर को बताया कि राफेल की जो डील हुई होँ बहुत साफ गोई से की गई इसके साथ उन्होंने राम मंदिर पर भी वही जो पीम मोधी के इंटर्वियों में आपने देखा होगा उसी चीज़ को दोराया एक तरीके से उन्होंने कहा कि भारती जनता पार्टी कटीबध है प्रतीबध है राम मंदिर बनाने को लेकर के लेकिन कॉंग्रेस के वकील होगा वो कहीं ना कहीं नियायाले के माध्यम सही होगा सरकार इसवर फिलहाल कोई कानून लाने के विचार में नहीं है आज अधिवेशन का पहला दिन था लगबग 40-45 मिनिट की भाशन हुई अमित्शाह की अमित्शाह ने इसके साथ ही सरकार की तमाम उपलब्धियां गि इसके साथ उन्होंने आरोप लगाया कि सोनिया गांधी और राहुल गांधी जमानत पर हैं उनको हक नहीं है कि प्रधान मंत्री मोधी से किसी तरह का सवाल पूछे उन पर कि किसी तरीके का आरोप लगाए पहले उनको असपष्ट करना चाहिए इसके साथी जो विजे मालि जाग रही है इसलिए यह तीनों घोटाले बाज या तीनों चोड भाग गये आपकी सरकार में चोड थे और आप इनको संग्रक्षन देते थे इसलिए यह देश में बैठे हुए थे तो कही ना कई कांग्रेस के जितने भी आरोप लगा पिछले दिनों कांग्रेस पार्टी अधिवेशन को इस पर सबकी निगाहें टिकी हुई है कल जो भी अधिवेशन में संबोधित करेंगे तो वह भी अपडेट आप तक पहुचाएंगे तब तक के लिए आप देखते रहें बढ़ते रहें सिटी पोस्ट लाइव और अगर आपने मारे चैनल को नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब और शुक्राइब और शुक्राइब